best laptop for video acting तो यार आज हम बात करेंगे अगर आपको वीडियो एटिंग के लिए laptop चाहिए एंड अगर आपका budget 90,000 से लेके दो लागा इस price range की बात करेंगे प्लस में आपको कहना जाता हूँ अगर आपका budget 90,000 से कम है यार उसकी वीडियो मैंने पहले ही की हुए मेरे चानल पे आपको देखने को मिल जाएगी अगर आपका budget कम है उसको चाहुड कर ले ना आपके लिए best deal हो जाएगी अभी बात करते हैं अगर आपको budget 90,000 से लेके 1, like 10,000 इस price range में यार मैंने रखे हैं दो laptop ये दोनों laptop आपको बहुत पसंद आने वाले हैं एंड इसके specification भी बहुत आप पर देखने को मिल जाते हैं है तो यार अगर आपने gaming भी करनी है, lasting भी करनी है, video acting भी करनी है, photo acting भी करनी है, as a developer यूज़ करना चाहते हो, as a creator यूज़ rocks tricks को, अगर इस laptop की बात करूं, stylish design तो देखने को मिल जाते हैं, उसके साथ साथ ये specification के according पूरा loaded है, वो मैं आपको बता देता हूं, number one की भी बात कर लेते है, number one पर यार मैंने रखा है Asus Rock Zappos G Fording को, अगर इस laptop की बात करूं, 2020 में सबसे ज़्यादा बिकने वाला, सबसे ज कर सकते हैं, इसकी display quality बहुत धगड़ी, जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिलती है, तो यहाँ दोनों की specification बहुत धगड़ी होने वाले हैं, अभी बात करते हैं, थोड़ी सी deeply, तो यहर Asus Rock Zatrix की बात करूं, सबसे पहले display की बात करूं, 15.6 inch flash d plus display मिल जा दी, जो की IPS level display, जो की आ बात करूं, आपको 7-8 hours का battery backup मिल जाएगा, प्राइस की बात करते हैं, असूस Rock Zatrix देखने को मिल जाएगी, तो यहाँ में स्पेस्टिकेशन में आपको बता दी, असूस Rock Zatrix की, तो भई अगर आप एज आप वीडियो एट्टिंग के लिए लेना जाए तो आपके लिए perfect deal हो सकती है, अभी आगे बात करते हैं, असूस Rock Zatrix G 14 की, तो यहाँ डिस्प्ले की बात करूं, आपको 14-inch Full HD Plus दिस्प्ले मिल जाएगी, जो कि IPS NT के लिए डिस्प्ले है, पर साथ-सार की बात करूं, आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा, 4600HS के सा storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाते है, बेंटरी लाफ की बात करूं, आपको 90,000 के budget में, मतलब 90,000 से start हो जाती है, इसका budget तो यहार आपको तक भी बेखने को मिल जागी, मतलब जो भी specification चाहिए, आप उसके according देख लेना है, जितना pay कर सकते हैं, आप उसके according जा सकते हैं, तो यहार main specification अभी मैंने आपक 1000 तो असूस रॉक जैबर सची फॉर्डिन आपके लिए perfect choice हो सकती है, अभी आगे बात करते हैं, अगर आपको budget 1,10,000 से लेके 1,40,000 हो जाता है, इस price range की बात कर लेते हैं, तो इस price range में, यार मैंने रखे हैं, ती laptop ठीक है, दो आते हैं for gaming के लिए, अगर आपने gaming भी करना ह या, photo editing भी करने हैं, जा कोई भी heavy software भी काम करना है, आपके लिए 2 laptop बताऊंगा, प्लस भी अगर आपने as a pro काम करना है, as a professional काम करना, as a creator काम करना, as a developer काम करना है, video editing करना है, photo editing करना है, आपके लिए मैं बताने वाला हूँ, तो start करते हैं, number 3 की बात करते है, number 3 पर मैंने र ラ repte algae गेमिंग के लिए बैस्ट है watching के लिए aटेकर अपने फोटो एटिंग करनी है क्यों ही software यूज़ करना है आपके लिए sky इली हो सकता है number one की बात करू. number one की बात करू वीडियो एक्टिंग के लिए यूज करना 4K करना चाहते हो एज़ एनिमेशन करते हो 3D एनिमेशन करते हो कोई भी हैवी सॉफ्टर यूज करना चाहते हो आज तक का ये लैक्टॉप भी आपके लिए परफेट डील हो सकता है प्लस इंट्रनेशनल क्लिटर इस लैक्टॉप को बहुत पसंद करते हैं आपको भी बहुत पसंद आने वाला है जो कि आपके लिए बैस्त दील हो जाएगी अभी बात करते हैं तीनों के बी रम मिल जाते एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो प्लस आपको वान टीबी एच्रीडी देखने को मिल जाते प्लस तो फिफ्टेश्च जीबी एस एस्थी देखने को मिल जाएगी ग्राफिक काड की बात करूँ आपको नवीड यह जीफू आर्टी एक्स तू रो शिक्स बी ग्राफिक काड मिल जाएगा बहुत अत्तगड़ा है अगर आपने हाई सैटिंग पर गेमिंग करनी है आप इसली नॉर्मली कर सकते हो लाफ स्टीम भी आपकी इसली करवा देगा उपरेनी सिस्टेंग की बातों को विंडू टैम मिल जाते है बैंटरी लाइफ की बात क चल जाना आगे बात करते हैं सुस्तफ गेमिंगे 15 की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 15.6 फुलस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती जो की आई पैस लावल पैनल डिस्प्ले है प्रसासर की बात करूं आपको AMD राजन 7 देखने को मलता 4800H के साथ storage की बात करूं को 16 GB RAM मिल जाती expandable आपका सकते हो प्लस आपको 1 TB HDD देखने को मलती प्लस 256 GB आपको SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बात करूं आपको Nvidia G4 RTX 20606 GB ग्राफिक कार्ड मिल जाता अपको 48 आवस का बैंटरी ला मिल जाता प्राज की बात करूं दिवाली फेस्टिवल में इसका प्राइस 92,000 के बड़र में मिलता था लेकिन अभी इसका प्राइस जादा हो गया आपको देखने को मैं लगा 1,20,000 के बड़र में असूस तरफ गेमिंग A15 अभी बात करते हैं नंबर वान की नंबर वान पर मैंने रखी है HP Spectra X360 इसकी डि आपको देखने को मिल जाएगी तो यह में स्पेसिफिकेशन अभी मैं आपको तीनो ही लैटॉप के बता दिए तीनो लैट्व पूरे पोफेक्ट है अपनी अपनी जगा ठीक है अगर आपने गिमिंग करने है दो लैट्व बता दिए बहुत ज़्यादा सही है अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है फोट एक्टिंग करने है आप उसकी अभी जा सकते हो अगर आपने आज़ा प्रो काम करना है आपके लिए HP Spectra X360 बहुत ज़्यादा सही चीज होने वाली है आप जा सकते हैं अगर आपने वीडियो से लेके दो लाख हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैं आपको सीधा बोलना जाता हूं आप जा सकते हैं अपने इतना द्यान में रखना है कि अपने 16GB RAM के और जाना ही जाना है अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है 4K में ट्राइ करना जाते हो तो 16GB RAM मिनीमम होनी चाहिए अगर आप 32GB RAM के और जा सकते हो आपके लिए वोगत जन्नत होने वाली है लेकिन 16GB RAM मिनीमम होनी ही चाहिए ठीक है तो यार मैंने अभी आपको इतने सब्सक्राइब नहीं होने वाले उसमें भी आफ 4K कर सकता आपको 16GB RAM मिल जाते हैं आइस सावर मिल जागा 4GB ग्राफिक कार्ड मिल जाते हैं जो कि यही स्पैस्फिकेशन तो चाहिए होते है यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपने मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आप मेरी वीडियो को लाइक करते हैं क्या दोस्तों को पेतना उनको भी गयता नहीं को गते सब्सक्राइब व्यडिकों करते हैं लाइक इंस्तागर आपको लिए आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को में जाग उसको चाहवर कल ना भी मेलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडिकों साथ थेंक